गर्मी है तो गर्मी सबसे ज़्यादा हम लौंडों को नहीं लगता, बंदियों को सबसे ज़्यादा गर्मी लगती है। और जब तक आगे वाले रो पे लड़कियां नहीं बैठती ना, तब तक मैं चार्ज नहीं होता। तो वैसे तो वैसे तो कुछ चार्ज हूँ, पर डिस्चार्ज वाले आगे काफ़ी लोग बैठे हैं। तो यही है कि लड़कियों को गर्मी खूब लगती है और उनका एक्सप्रेशन गर्मी के प्रति बहुत ही खतरनाक होता है। वास्तव में हम सब देखिए, कॉमन देखा जाए तो हम जो लड़के हैं बाहर निकलते हैं, देसी हैं, गमछा लपेट लिए निकल दिए। लड़कियों का आप लोगों को पता होगा कि अगर जो डबल होंगे उन्हें तो कायदे से पता होगा, सिंगल वाले शायद कुछ ही समझे, लेकिन यहाँ पर अधिकतर तो सब डबल ही दिखाई दे रहा है। तो जो सिंगल हो नहीं मतलब कम समझेंगे, डबल वाले पूरी तरह समझ जाएंगे कि जब लड़कियाँ निकलती हैं या उनकी गर्लफ्रेंड हुई हो तो निकलती हैं तो भाई बिना मेकअप के तो वो निकलेंगी नहीं। निकलेंगी जब गर्मी में बाहर जाएंगी, धूप पसीना होगा, तब इस तरह कर लेंगी, आंखों का काजल मेकअप सारा खराब और पूरा चेहरा बन गया चिटकबरा। लेकिन भाई इतना मत समझो, लड़कियां अपनी इंस्ट्रूमेंट पूरा लेके चलती हैं। अगर ऑटो में बैठी तो ऑटो वाला भाई परेशान हो जाएगा, हॉर्न बजाते कि अरे मैडम आप बस तो कीजिए। क्यों कहेगा? क्योंकि वो अपना मेकअप का सामान आगे निकाल के रख लेती हैं। अब जैसे कि ये विंग्स लगे हैं यहाँ पर, लड़कों का एक्सप्रेशन फ़ोटो खिंचाने का सबसे सिंपल एक्सप्रेशन, मतलब पोज बहुत आराम से है। और लड़कियों का लड़कियों का भाई अलग ही माहौल है भाई साहब, इतना तगड़ा। हम तो देखते हैं ना तो एकदम हमारी एकदम हालत ख़राब हो जाती है। तो मैं इस मतलब लड़कियों के लिए कुछ अर्ज करना चाहता हूँ, अगर इजाज़त हो, कि अगर कटते रहे पेड़ तो ज़मीं खाली हो जाएगी, कि अगर कटते रहे पेड़ तो ज़मीं खाली हो जाएगी, अरे सूरज भगवान कम कर गर्मी वरना पापा की परी काली हो जाएगी। भाई साहब इतनी गर्मी हम तो झेल लेंगे, लेकिन लड़कियां नहीं झेल पाएंगी। अच्छा कितने लोग यहाँ पर डबल है? भाई साहब डबल है, शादी हो गई? आप तो बेहद खूबसूरत समझ रहे होंगे भाई। जितने जितने लोग डबल हो गए। अच्छा लिविंग रिलेशनशिप में या शादी जिसकी हो, कितने लोग हैं यहाँ पर? उन्हें तो गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, हमें तो हमारे पार्टनर की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती यार, मन करता है कि लात मार के नीचे ढकेल दूं उसे रात को। और जो बेचारे डबल हैं उनकी क्या हालत होगी। कुछ लोग तो अपने छुपाने के लिए बता ही नहीं रही है, मतलब बता ही नहीं रहे कि मेरी शादी हुई है। एसी लगा रखे, वाह भाई। एक टाइम आती है गर्मी हो जाती है, लेकिन अब <laughs> उसे कोई नहीं बताएगा ना, वो पर्सनल है। तो जैसे मैं एक बार मतलब ट्रैवल कर रहा था तो मैं देखा कि गाड़ी था, मतलब ट्रक था, पीछे क्या लिखा था, नौ बच्चों का नाम लिखा था। तो मैं सोचा भाई साहब यार ये कितना मेहनत करता है दिन में, रात को कितना मेहनत करता है नौ नौ बच्चे। मैं तो यही सोच रहा, मैं गाड़ी आगे करके उसे रोक के भी पूछने भी लगा कि भैया यार आप ऐसे कैसे कर दिए। एक तो वो बोला कि भाई जानते नहीं हैं, रिचार्ज का वैलिडिटी ख़त्म हो गया, वरना अब तक क्रिकेट टीम खड़ी हो गई होती। हम कहें वाह भाई अजब हो। तो मैं इसी तरह मतलब चलता फिरता रहा। तो बाकी हमारी शक्ल देख के तो नहीं लगती मैं डबल हूँगा, आपको क्या लगती है? नहीं ना भाई, यही हाल है। भगवान कसम कह कह रहा हूँ कि मैं ट्वेल्थ पास किया, बीए फर्स्ट ईयर भी ख़त्म हो गया, लेकिन आज तक मैं डबल नहीं हुआ। सोचा बहुत लेकिन हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ, इसके पीछे एक कहानी है कि गर्मी गर्मी तो ये तो बर्दाश्त नहीं होती भाई साहब। जब नोरा फतेही को गर्मी नहीं बर्दाश्त हुई तो हमें कहाँ से गर्मी बर्दाश्त हुई, इसलिए हाय गर्मी पे डांस इतना खतरनाक कर गई। तो मैं एक ट्रेन में चल रहा था तो मैं मैं एकदम दरवाजे पे खड़ा था, तो पीछे से एक आंटी आई, दो बच्चे साथ में थे, एक लोडेड भी था शायद। <laughs> तो मतलब आई तो उसके बाद मुझसे कही कि अंकल जी साइड हो जाइए। भाई मैं किस तरह से अंकल दिख रहा हूँ आपको, किधर से भी अंकल लग रहा हूँ? मैं कहा भैया जब आंटी लोग मुझे अंकल, आंटी लोगों को अगर मतलब उन्हें आंटी कर दो ना तो वो काफ़ी परेशान हो जाती। करीब पचपन साल की मतलब एक लेडीज़ थी। हम कहे माता जी थोड़ा बगल हो जाइए। आपको माता जी दिख रहा हूँ, आपको माता जी दिख रही हूँ, भाभी बोलते थे तब भी चलता, आपको माता जी। भाई यार बूढ़ी औरत से कौन जाके भाभी बोले। हाँ <laughs> वैलिडिटी उनका ख़त्म हो गया, पाँच साल ज़िंदगी बची है, अब अब वो भाभी कहला रही है।